Hello students, how are you? Once again, I am here with another video for you of your important characters in prose section. ठीक है बेटा, आज मैं जो आपके लिए ये वीडियो बनाने जा रही हूं ये आपके सिलेबस में जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं मैं उनके नाम बताऊंगी आपको इस वीडियो में। As you know your syllabus has been reduced to 60%, यानी कि अगर आपके सिलेबस में 10 चैप्टर हैं उसमें से आपको कोई 6 करने हैं, आपको जो है छूट मिल चुकी है। ठीक है, तो इसलिए अगर आपके, अ, लगता है आपको आपके सिलेबस में 10 कैरेक्टर्स हैं तो अगर आप कोई 6 भी याद कर लोगे तो भी आप मार्क्स मजे से स्कोर कर लोगे। ठीक है, और क्योंकि आपको पता है कि 5 नंबर का कैरेक्टर जो है आपको आना ही आना है, right. So now I will tell you the name of important characters that you have to do one by one. ठीक है, मैं आपको उन कैरेक्टर्स के नाम बताऊंगी जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं और आप उन्हें कर लीजिए। ठीक है, कुछ कैरेक्टर्स की तो मैंने अपनी अलग से वीडियोस भी बना के रखी हुई हैं, आप उन्हें देख भी सकते हैं। ठीक है, तो लाइक जैसे आपके प्रो, यहाँ पे आपके प्रो सेक्शन में you have 8 chapters. In prose section you have 8 chapters. जो आपका प्रो सेक्शन है उसमें जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं, सबसे पहले एन एक्सीलेंट फादर में से अगर आप मिसेस बेनेट का कैरेक्टर करेंगे तो वो बहुत फायदेमंद रहेगा। उसके बाद Annie, character of Annie, diary of young girl है ना लेसन आपके सिलेबस में, उसमें एनी का कैरेक्टर वो इंपॉर्टेंट है। Then from Papachi's मौत, पापाची और मामाची दोनों में से आप कोई एक कैरेक्टर कर लीजिए। और इसके बाद आपका मर्चेंट ऑफ वेनिस में एंटोनियो और शाइलॉक में से कोई एक कैरेक्टर कर लीजिए। ये आपका प्रो सेक्शन में कैरेक्टर्स हैं। आप इसमें से भी कोई कैरेक्टर छोड़ सकते हो क्योंकि आपको 60% सिलेबस है सिर्फ, तो आपको कैरेक्टर में भी आप कोई भी, और बाकी आपका जो SHORT STORIES हैं पोइट्री सेक्शन में से तो आपको कोई कैरेक्टर नहीं है, लेकिन आपका जो SHORT STORIES हैं इसमें आपको मटालिडा का कैरेक्टर इंपॉर्टेंट है, मटालिडा यानी मैडम लुइजल। उसके बाद भोली का कैरेक्टर तो बहुत इंपॉर्टेंट है, भोली का कैरेक्टर आपको जरूर जरूर और जरूर करना ही करना है, राइट।
फिर आ गया Abhiley. Abhiley का कैरेक्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Abhiley, आपको अभी Abhiley से अभी अभी यानी जो लद्दाख में ले में मैंने, अगर आपने मेरी वीडियोस देखी हैं Abhiley की, उसमें मैंने आपको बताया है कि ले वाली साइड जो दादी माँ होती है ना, जो हमारी ग्रैंड माँ, उनको अभी भी बोला जाता है। लाइक वो लोग अपी अपी जैसे हम बोलते हैं आपी, अब्बू, अम्मी या बड़ी माँ, ऐसे करके कोई वर्ड यूज करते हैं तो वो लोग अभी बोलते हैं। अपी बोलते हैं ना, तो वो अपी से करता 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 अभी बन गया है। तो वहां पे दादियों को अभी बोला जाता है। तो इसमें जो Abhiley में आपको कैरेक्टर इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप इसकी समरी रीड कर सकते हैं। तो इन सब के लिए आपको समरी पढ़ना जरूरी है। और आपको पता है, अगर आपको ये कैरेक्टर लिखना है, आप कैसे लिखोगे? आप अपने बचपन में चले जाइए, याद कीजिए वो यूकेजी और एलकेजी के दिन जब आप छोटे से थे और आपको my self का ऐसे आता था। अपने बचपन में जब आप my self पे फाइव लाइंस लिखते थे, याद करिए कैसे शुरू करते थे? I am Sania, I read in UKG class, I am five years old, I have two brothers and sister, my mother is a teacher, my father is a businessman, ऐसे करके लिखते थे ना। तो जैसे जैसे आप बड़े होते हो, आप भी तो ग्रो करते हो, आप बहुत सुंदर हो जाते हो बड़े होके। इसी तरह जब आपकी क्लासेस भी बड़ी होती हैं तो आपकी लैंग्वेज भी सुंदर होनी चाहिए, और ताकि जो देखने वाला है, जो चेक करने वाला है, वो भी आपसे इंप्रेस हो सके। तो इस तरह जब आपको कोई CHARACTER SKETCH लिखना है किसी के ऊपर भी, लाइक अगर आपको Bholi का कैरेक्टर सपोज करो, आपको Bholi का कैरेक्टर लिखना है, सबसे पहले तो आप मेरी वीडियो को देखिए Bholi की, मैंने अलग से अपलोड कर रखी है CHARACTER SKETCH of Bholi। आप स्टार्ट ही किससे करेंगे? Bholi से करना ना। तो Bholi का पहले देखिए कि उसका रियल नेम क्या था Bholi का, वो कौन थी, उसके फादर का नाम क्या था। तो Bholi real name was Sulekha, she was the fourth daughter of Nambardar Ramlal, ठीक है ना। और, और उसका उसमें क्या क्या मतलब क्वालिटीज थी, उसके कितने भाई बहन थे, वही भाई बहन मैंने बोला आपको, she was fourth daughter among seven, मतलब वो चौथी डॉटर थी लंबरदार की। उसके बाद क्या था, वो Bholi उसको क्यों बोलते थे, Bholi यानी थोड़ी भोली सी इनोसेंट सी थी, वो इतनी चालाक नहीं थी जैसे बाकी वाले थे। वो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि वो she fall off from cot when she was two and half years old, ठीक है। अगर आप ये समरी आपको कैरेक्टर भी लिखने के लिए ना किसी का, आपको समरी उसकी पढ़नी पड़ेगी, देखनी पड़ेगी कि समरीज मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ हर एक लेसन की, हर एक पोएट पोएम की, शॉर्ट स्टोरी सब की। तो आपको कैरेक्टर्स जो ये मैंने आपको बोले वीडियो में, इन कैरेक्टर्स को बड़े मतलब इन पे ज्यादा फोकस करना है। आपके सिलेबस में यही कैरेक्टर्स जो हैं, एक PROPOSAL में चुपको नटालिया का कैरेक्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट, ठीक है। और, और अगर आपको कहीं पे किसी तरह की भी बच्चे कोई प्रॉब्लम आती है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में डाल के पूछ सकते हैं। Till then stay home, stay safe and keep watching my videos.